Hello everyone, welcome to resonance PCCP division. My name is Bhawani Singh. आज हम जो पढ़ेंगे वो है Geologicalhistory of Earth. अर्थ का जो Geologicalhistory है, कैसे अर्थ इवॉल्व हुई, कौन कौन सा पीरियड है, किस पीरियड में क्या आपका फॉसिल्स आए, फ्लोरा एंड फौना आए, और किस टाइम पे मैन का इवोल्यूशन हुआ, डायनासोर का एक्सटिंक्शन हुआ, ये सब चीज़ें इन डेप्थ आज जानेंगे अपन। सबसे पहले जो Geologicalhistory की बात करेंगे तो जियोलॉजी का मीनिंग क्या होता है। Geology meaning that study of basically अपन रॉक्स के बारे में पढ़ेंगे। इसके अंदर अलग अलग आता है जो स्टडी ऑफ रॉक्स जैसे कहते हैं अपन पेट्रोलॉजी, रॉक्स के बारे में पढ़ते हैं। फिर अर्थ का क्रस्ट, सबसे पहले क्रस्ट के बाद में आपकी अलग अलग जो लेयर्स आती हैं, लिथोस्फीयर, उसके बाद जाओगे आप तो एस्थेनोस्फीयर, और बाद में मेंटल और कोर चालू हो जाता है। बट जियोलॉजिस्ट जो होते हैं मेनली कंसर्न होते हैं किसी से, अर्थ के क्रस्ट पे जो चीज़ें हैं and below the earth crust lithosphere के अंदर क्या है, और अबव द एस्थेनोस्फीयर। और तीनों चीज़ें जानने के लिए सिर्फ जानते हैं कि जो अगर क्रस्ट के पास में होगा वो क्या होगा, न्यूअर रॉक फॉर्मेशन होगा। बट जैसे आप अंदर जाओगे तो आपको ओल्डर रॉक्स मिलते रहेंगे। उसी से आप पता लगा सकते हो एज ए जियोलॉजिस्ट कि कब कौन से टाइम पे किस चीज़ की फॉर्मेशन हुई, कौन कौन से फॉसिल्स पाए जाते हैं और कौन कौन से मिनरल्स होते हैं। तो इसके अंदर जियोलॉजी के अंदर दो स्टडी की जाती है, एक तो मिनरल्स की, उसको कहते हैं मिनरल, मिनरलोजी, और दूसरा रॉक्स की। रॉक्स को क्या कहेंगे अपन, पेट्रोलॉजी। ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। अब जो रॉक्स होते हैं उन्हीं के अंदर आपके सारे फॉसिल्स पाए जाते हैं। तो जितने भी फॉसिल्स, फॉसिल्स मीन्स आपका कोल, ऑयल, पेट्रोलियम, गैस, ये सब चीज़ें किसमें होती है, जनरली रॉक्स के अंदर ही होती है, जो आप बिलो द सरफेस क्रस्ट के नीचे जाते हो। ठीक है, तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि अर्थ की फॉर्मेशन कब से हुई। अर्थ की फॉर्मेशन हुई अराउंड 4.5 बिलियन ईयर अगो से चालू हुआ अर्थ का फॉर्मेशन। 4.5 बिलियन ईयर्स अगो जो शुरुआती फेज था, in starting phase earth was in a gaseous state. Earth एक गैशियस स्टेट में थी। अर्थ का जो आप पूरा बाहर का वातावरण था पूरा क्या था, गैशियस स्टेट में था। और जब अपन आएंगे यहाँ पे बिफोर 570 मिलियन ईयर्स अगो, इस टाइम पढ़ेंगे, इस टाइम बेसिकली आपकी लैंड की चीज़ों की, फ्लोरा एंड फाउना की फॉर्मेशन चालू होगी। ठीक है, अब अपन अलग अलग देखते हैं जो Geologicalhistory of Earth है उसमें पढ़ना है अपने को formation of rocks from beginning. शुरुआत से जब रॉक्स बनने लगे उसी से अपन अर्थ की Geologicalhistory पता लगा पाते हैं। और अपन पढ़ते हैं हमेशा below to top. Below to top पढ़ने का कारण क्या है, जैसे आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी बेसिकली, तो हिस्ट्री के अंदर क्या होता है कि किंग होता है एक, किंग के जो सन जो किंग बना, फिर उसके डिसेंडेंट, उसके डिसेंडेंट। अपन हमेशा हिस्ट्री पढ़ते हैं top to bottom, but earth की Geologicalhistory जो पढ़ेंगे हमेशा कहाँ से पढ़ेंगे अपन? Bottom to top. इसका जो रीजन है ये है कि मैंने बताया पहले अर्थ के क्रस्ट पे क्या होते हैं, न्यूअर रॉक्स होते हैं, नए रॉक्स होते हैं। जैसे जैसे आप डीप जाओगे, अंदर जाओगे, तो आपको ओल्डर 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 पुराने रॉक्स मिलते जाएँगे और उन्हीं पुरानी रॉक्स से आप पता लगा सकते हो। कार्बन डेटिंग काफ़ी टेक्निक्स होती है आपकी, यूएनपीबी डेटिंग, यूरेनियम डेटिंग, उनसे पता लगा सकते हो कि किस टाइम पे कौन सा रॉक फॉर्म था, उस टाइम उसके अंदर मिनरल कंपोजिशन क्या थी और चीज़ें क्या हुआ करती थी। ओके, तो सबसे पहले जो स्टार्ट करते हैं अपन, वो स्टार्ट करते हैं आपके प्री कैम्ब्रियन पीरियड से। तो ये प्री, और मैंने एरा से स्टार्ट किया है, एरा लिया है मैंने, इओन्स नहीं लिए हैं। अपन अर्थ को जो बांटेंगे, एरा बहुत आसान सा है, एरा इओन आसान सा है, तो अपन एरा से स्टार्ट करेंगे। एरा, देन पीरियड, देन फिर इपॉक, फिर उसका ड्यूरेशन क्या था, फिर मैंने इनको सेग्रीगेट कर दिया अलग अलग पार्ट्स में। कोल फॉर्मेशन कब हुआ, वॉल्केनिज्म एक्टिविटी क्या थी, ग्लेशिएशन कब हुआ, माउंट ओरिजिन मतलब माउंटेन की फॉर्मेशन जो अपनी हिमालयाज है, अपलेशन है, रॉकीज है, एंडीज है, इन सब की फॉर्मेशन कब हुई। और लास्ट में अपन देखेंगे जिस चीज़ के लिए अपन स्टडी कर रहे हैं, plants and animals, means mainly अपन एनिमल्स सिर्फ कंसर्न रहेंगे, प्लांट्स कब आए, पहली फिश कब आई, एम्फीबियंस कब आए, उन सब चीज़ों को अपन देखेंगे। सो आई होप कि ये इंट्रोडक्शन आपको समझ में आया होगा अपन क्या जानने वाले हैं। और जो चीज़ों के अंदर स्टार्ट कर रहे हैं अपन, सबसे पहले प्री कैम्ब्रियन। प्री कैम्ब्रियन के अंदर आपके दो पीरियड है, आर्कियोजोइक और प्रोटेरोजोइक। इस टाइम पे क्या था, अर्थ कूल होना चालू हुई। जब अर्थ की कूलिंग चालू हुई, अर्थ की कूलिंग चालू हुई तो उसका टेम्परेचर डाउन आया। टेम्परेचर डाउन होने की वजह से लाइफ इवॉल्व होने लगी। तो अराउंड 4.6 बिलियन ईयर्स का पूरा हिस्ट्री पढ़ते हैं और हम स्टार्ट करते हैं 570 मिलियन ईयर्स अगो। तो इस टाइम तक अर्थ में अलग-अलग चेंजेस हो रहे थे। जब इस टाइम अर्थ कूल होना चालू हुई तो इस पर अलग-अलग आपके लैंड फॉर्म्स बने, जैसे लेक सुपीरियर, अपन लेक वॉल्केनिज्म में देखेंगे, जो कूल हुआ तो अलग-अलग टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ की वजह से अलग-अलग जगह वॉल्केनिज्म हुआ। जो अर्थ का सरफेस है, बाद में आप देखोगे जैसे कि जो यहाँ पे है, ये उस टाइम जो पूरा सरफेस था, पूरा अलग-अलग सरफेस था, तो ये जो आप देख पा रहे हो ये यहाँ पे है यूनाइटेड स्टेट्स, यहाँ पे है आपकी लेक सुपीरियर। तो इस टाइम ये वॉल्केनिज्म की एक्टिविटी की वजह से, टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से आपकी किसकी फॉर्मेशन हुई, लेक सुपीरियर की, जो one of the largest lake है by surface area, largest lake by surface area है। वॉल्यूम से कौन सी है, लेक बैकाल, जो कहाँ है, रशिया के अंदर। ओके, सो पहला पीरियड हो गया आर्कियोजोइक, जो सबसे ओल्डेस्ट पीरियड है, उसके बाद प्रोटेरोजोइक, और इसको अपन एक तरीके से प्री कैम्ब्रियन पीरियड कहते हैं, क्योंकि प्री कैम्ब्रियन पीरियड के पहले जो अर्थ के अंदर कूलिंग चालू हुई, उसकी वजह से अलग-अलग जो आपके लैंडफॉर्म्स बने, तो उसको अपन प्री कैम्ब्रियन में काउंट करते हैं। ये जोइक का मतलब क्या होता है, आर्केजोइक, प्रोटेरोजोइक, अपन ने नाम देखे हैं अलग-अलग। जोइक का मतलब होता है जूलॉजिकल, जियोलॉजिकल नहीं जूलॉजिकल, मतलब अपन मेनली कंसर्न किससे है, अपने जूलॉजी से, प्लांट्स एंड एनिमल्स की अपने को फॉर्मेशन देखनी है।
ठीक है, तो इस टाइम आपका I hope pre Cambrian period आपको समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद आपके तीन पीरियड है, प्राइमरी, सेकेंडरी और सेकेंडरी के अंदर टर्शियरी और क्वाटरनरी, दो अपन ने ग्रुप कर रखे हैं लास्ट में। तो एरा के अंदर सबसे पहला एरा कौन सा है? पेलियोजोइक, फिर आपका आएगा मिसोजोइक, फिर आपका आएगा सिनोजोइक। आपको टर्म बाय टर्म इनका रिमेंबर करना है। तो सबसे पहले अपन देखेंगे पेलियोजोइक या फिर प्राइमरी पीरियड में क्या हो रहा है। सबसे पहले मैंने कहा कि प्री कैम्ब्रियन के बाद आपको कौन सा पीरियड आता है? कैम्ब्रियन पीरियड, जो around 570 million years ago start हो चुका था। और इसके अंदर आपकी धीरे धीरे क्या हुई, फ्लोरा की डेवलपमेंट चालू हो चुकी है। आपके अलग अलग प्लांट्स अलग अलग ओरिजिनेट होना चालू हुए हैं और अपन डिटेल में देखेंगे कौन सा प्लांट के अंदर क्या था। फिर आपके इसके अंदर जो पीरियड है प्राइमरी के अंदर पेलियोजोइक में, कैम्ब्रियन, फिर ऑर्डोविशियन, फिर सिलूरियन, डेवोनियन, और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपका कार्बोनिफेरस पीरियड, और उसके लास्ट में आएगा पर्मियन। आपको सीक्वेंस वाइज याद रखना है, Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous and Permian period, इन सबको याद रखना है। अब एक एक पीरियड करके देखते हैं। जो आपका ऑर्डोविशियन था, ऑर्डोविशियन पीरियड में प्लांट्स और लाइफ धीरे धीरे डेवलप होना चालू हुई। उसके बाद जब आपका सिलूरियन पीरियड आया, उसके अंदर अलग अलग माउंटेन्स को अपन लास्ट में पढ़ेंगे। पहले अपन एक एक पीरियड के बारे में जान लेते हैं कि पीरियड में क्या हो रहा था। डेवोनियन पीरियड आया, डेवोनियन के बाद में आपका पीरियड कौन सा था, जो इसकी ड्यूरेशन अराउंड 65 मिलियन की थी, जो one of the longest period है। अगर आपसे पूछ ले कि प्राइमरी या पेलियोजोइक एरा के अंदर सबसे लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन किस पीरियड की थी, सो तो उसके अंदर कैम्ब्रियन या ऑर्डोविशियन हो जाएगा। अगर मिसोजोइक में पूछ ले तो आपका क्रिटिशियस पीरियड सबसे बड़ा हो जाएगा, जो 71 मिलियन ईयर्स की इसकी ड्यूरेशन रही थी टोटल। और यहाँ पे मैंने लिख रखा है मिलियन ईयर्स को सीक्वेंस चल रहा है, सो ये कितने मिलियन ईयर्स पहले था, 345 मिलियन ईयर्स अगो। सबसे इंपॉर्टेंट ये इसलिए है क्योंकि इस टाइम कोल की फॉर्मेशन हुई। कोल फॉर्मेशन के तीन इवेंट हुए थे अपने पास टोटल, इसलिए अपन बार बार पढ़ते हैं जब कोल को अपन क्लासीफाई करते हैं चार पार्ट में, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट, पीट और लिग्नाइट। उसके अलग अलग कैटेगरी में देखते हैं तो अपन कहते हैं एंथ्रासाइट सबसे बढ़िया होता है और पीट सबसे बेकार होता है, उसके अंदर कार्बन कंटेंट कम होता है। तो अलग अलग पीरियड में फॉर्म होने की वजह से उनका कार्बन कंटेंट अलग अलग होता है। तो जो जैसे इस टाइम क्या हुआ कार्बोनिफेरस पीरियड के साथ टाइम पे, कार्बोनिफेरस में, कि आपकी टेक्टोनिक एक्टिविटी जो हो रही थी, प्लेट टेक्टोनिक की जो एक्टिविटी हो रही थी, उसकी वजह से जो जैसे ही गैप रिफ्ट, ये एक टाइम पे एकदम सदर्न ओशन है जो अंटार्कटिका का रीजन है, ये सारे जितने भी आपके अफ्रीका है उस टाइम नीचे हुआ करता था, इंडिया है वो भी करीब यहाँ पे आपका था, इंडिया यहाँ पे था, साउथ अमेरिका आप जाओगे तो वो भी करीब नीचे था। तो इसके नीचे होने के कारण टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से आपके जो बीच में रिफ्ट क्रिएट हुए, जो जितने भी फ्लोरा थे उसके अंदर और फाना थे, वो इसके अंदर सप्रेस हो गए और over the million years ago ये किसमें कन्वर्ट हो गए, कोल के अंदर। बाकी भी अपन देखेंगे, ये डिपेंड करता है जब भी कोई प्लांट या एनिमल या फिर फ्लोरा और फाना जब टेक्टोनिक एक्टिविटी से किसी लैंड फॉर्म में नीचे प्रेस हो जाते हैं तो ये डिपेंड करता है आपके प्रेशर पे कि प्रेशर कैसा है। अगर प्रेशर लो रहता है, अगर प्रेशर लो रहेगा तो आपकी फॉर्मेशन किस चीज़ की होगी? कोल की। फिर अगर प्रेशर आपका ज़्यादा होगा, मतलब मीडियम मान लूँ मैं, तो आपका बनता है ऑयल। और प्रेशर अगर मैक्सिमम हो उस पर तो आपका क्या बनेगा? गैस। ठीक है, तो ये अलग-अलग प्रेशर की बात जनरली स्टूडेंट एनालॉजी से भी समझ सकते हैं अपन। किसी स्टूडेंट पर अगर कम प्रेशर हो तो जैसे आप JEE में बोलेंगे तो स्टेट गवर्नमेंट में चला गया। अगर थोड़ा ज़्यादा प्रेशर मीडियम लिया उसने, प्रेशर मीन्स स्टडी मान लेते अपन, तो वो एनआईटी चला गया। और मैक्सिमम अगर देन आप उससे आईआईटी से रिलेशन कर लो, तो that is formation of oil, natural gas और आपकी कोल की। आई होप कोल समझ में आ गया आपका। पहला इवेंट है जब कोल फॉर्मेशन आपका चालू हुआ। ठीक है, अब जो इसके बाद इवेंट आता है आपका सेकेंडरी एरा जो पढ़ते हैं अपन, जिसको अपन मीसोजोइक कहते हैं। मीसोजोइक पीरियड के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट पीरियड आपका जुरासिक पीरियड। अब जुरासिक पीरियड इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जुरासिक पीरियड में डायनासोर का क्या हुआ, किलिंग चालू हुआ, आपके डायनासोर खत्म होने लगे। और आपने कई मूवीज देखी होगी, जुरासिक पार्क वगैरह, काफी हॉलीवुड की मूवीज हैं। सो इस टाइम पे, इस टाइम पे डायनासोर थे ट्राइसिक में, और जुरासिक पार्क में, जुरासिक सॉरी जुरासिक पीरियड में वो धीरे धीरे खत्म होने लगे। ओके, इसमें एक चीज रह गई, आपकी जो कार्बोनिफेरस पीरियड है इसके अंदर जो इपोक देखते हैं, जो रॉक सीरीज देखते हैं, तो इसके अंदर आपके देखा होगा पेंसिल्वेनिया और मिसिसिपियन, ये दोनों आपके यूएसए यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है, नॉर्थ अमेरिका के अंदर है। और पेंसिल्वेनियन और ये माउंटेन ओरिजिन है, उसका जो सरफेस फॉर्म हुआ था ये ड्यूरिंग कार्बोनिफेरस पीरियड के। इफ समवन आस्क कि पेंसिल्वेनिया या फिर मिसिसिपी जो है वो किस पीरियड के हैं, तो आप बताओगे पेलियोजोइक में कार्बोनिफेरस पीरियड के हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है जो वो आता है जुरासिक पीरियड। अब इसके लिए कुछ अलग-अलग थ्योरीज है कि डायनासोर की किलिंग क्यों चालू हुई। सबसे पहले तो इसके अंदर एक चीज़ बताई गई है कि जो अर्थ के अलग-अलग मूवमेंट थे, अर्थ को टेम्परेचर की वजह से जो वोल्केनिक एक्टिविटी हो रही थी, वोल्केनिज्म की वजह से सबसे पहला रीजन क्या था कि जब टेक्टोनिक एक्टिविटी हुई तो वोल्केनिज्म की वजह से एक डस्ट क्रिएट हो गई, एक पूरी पूरी वोल्केनिक डस्ट जिसको अपन कहते हैं, वो अर्थ के सरफेस को उसने पूरा कवर कर लिया। अगर वोल्केनिक डस्ट को ने कवर कर लिया है पूरा, तो क्या होगा, अर्थ का टेम इंसोलेशन कम आएगा। इंसोलेशन मतलब सनरेज कम आएंगी। अगर सनरेज पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी तो हीटिंग नहीं होगी, मतलब टेम्परेचर नीचे होगा। और जो डायनासोर थे वो जनरली किसके थे, वार्म क्लाइमेट के थे। तो वार्म क्लाइमेट की वजह से क्या हुआ कि उसके अंदर जो डस्ट, वॉल्केनिक डस्ट की वजह से या फिर मीटियोराइटिक इंपैक्ट की वजह से जो अलग अलग डस्ट हुई, उसकी वजह से उसकी कूलिंग चालू हो गई। इसी कूलिंग के बाद में अपन जो पढ़ेंगे आपके आइस एज के बारे में आएगा, अर्थ का टेम्परेचर धीरे धीरे जाने लगा और आपकी आइस एज आएगी थी। तो आइस एज जब आई थी तो आपने अलग अलग देखा होगा, आइस एज पे शायद काफी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट करके अलग अलग मूवीज है, तो उसके अंदर भी आपने मैमथ देखे होंगे, अलग अलग टाइप के एनिमल्स देखे होंगे, वो सब किसके थे? इसी के बाद जब जैसे कूलिंग खत्म हुई, जो क्रेटिशियस पीरियड है उसी में आपके डायनासोर खत्म हो गए और आपकी आइस एज चालू हो गई, तो आइस एज के अलग अलग एनिमल्स पाए जाते हैं। ठीक है, तो जुरासिक में मैं जहाँ तक लगता है मुझे कि आपको क्लियर हुआ होगा जुरासिक पीरियड में डायनासोर का एक्सटिंक्शन का कारण क्या था। एक चीज और आती है कि जो दूसरी थ्योरी थी कि जो टेम्परेचर धीरे धीरे था बढ़ रहा था, तो वोल्केनिक एक्टिविटी के कारण एक तो डस्ट का रीजन था और दूसरा वार्मिंग के कारण क्या हुआ कि जो टेम्परेचर था वार्मिंग इफेक्ट कम हुआ, तो उसकी वजह से क्या टेम्परेचर डाउन जाने लगा और टेम्परेचर को डायरेक्टली कूलिंग भी कई साइंटिस्ट पे अलग अलग जूलॉजिस्ट अलग अलग चीज़ों पे एग्री करते हैं। फिर आपके आया क्रेटिशियस पीरियड, इट इज ये भी एक इंपॉर्टेंट पीरियड है क्योंकि इस टाइम जो इवेंट हुआ आपका सेकेंड टाइम पे कोल का फॉर्मेशन हुआ। और अब मैं अभी थोड़ी देर में देखेंगे अपन जो अलग अलग आपके एक्सटेंशन हुए हैं, first, fourth, third, second and first mass extinction. जो मास एक्सटेंशन में अर्थ का टोटल अभी तक पांच बार हुए हैं, तो उन मास एक्सटेंशन में अराउंड 76% ज़्यादा जो लाइफ है वो अराउंड डिस्ट्रॉय हो गई थी एक्सटेंशन की वजह से। ठीक है, तो जुरासिक पीरियड देखा, तो जुरासिक पीरियड के पास में कौन सा था आपका इस समय, इस समय आपका हुआ थर्ड एक्सटेंशन, जिसके अंदर आपके डायनासोर, कई एम्फीबियंस और इस टाइम कई जो वार्म क्लाइमेट की वजह से कई एम्फीबियंस भी डेवलप हो चुके थे, जैसे स्नेक्स मान सकते हैं आप, माउस ये अलग अलग माइस जो अलग कैटेगरी के थे, जो एम्फीबियंस चलने वाले थे, रेप्टाइल्स वगैरह वो आ गए थे, सॉरी एम्फीबियन नहीं रेप्टाइल्स आ गए थे। तो रेप्टाइल्स की अपन देख रहे हैं रेप्टाइल्स जो, और यहाँ पे लिख रहे हैं रेप्टाइल्स और एंजियोस्पर्म्स, ठीक है, इस टाइम आ गए थे आपके। अब क्रेटिशियस पीरियड के अंदर डायनासोर की एक्सटिंक्शन हो गई है और जैसे क्रेटिशियस पीरियड खत्म होगा, मतलब सिनोजोइक एरा के अंदर आ जाएंगे अपन टर्शियरी पीरियड के अंदर। तो टर्शियरी के अंदर भी आपकी पांच क्लासेस हैं, पेलियोजोइक, इओसीन, ओलिगोसीन, मियोसीन और प्लायोसीन। प्लायोसीन के बाद में आपके आएगा प्लिस्टोसीन और होलोसीन। होलोसीन के बाद में अपन बात करेंगे एंथ्रोपोसीन के बारे में बात करेंगे, अलग से बात करेंगे कि उसके अंदर क्या हो रहा था। ओके, सो नेक्स्ट अपन देखते हैं आपका पेलियोसीन। पेलियोसीन के पीरियड के टाइम पे जो एप है, एप जो चार पे चलता था, फोर लेग्ड एनिमल था, तो उस टाइम जिससे मॉडर्न मैन डेवलप होगा, होमोसेपियंस आएंगे, तो उसका एप का अपीयरेंस हो गया था पहला। और अपन इन्हीं जर्नी पे करते हुए 65 मिलियन ईयर्स अगो से लेके अपन लास्ट जब 12,000 ईयर्स पे आ जाएंगे, तब जिसके अपन डिसेंडेंट है मॉडर्न मैन या फिर होमोसेपियन अपन डेवलप होना चालू हुए, तो ये अपनी जर्नी अलग से रहेगी। ओके, तो इसी में आपका पेलियोसीन पहले पीरियड को डिस्कस कर लेते हैं, फिर आपका इओसीन आता है। इओसीन के टाइम पे ही एक सबसे इंपॉर्टेंट था जो आप पढ़ते हैं महाराष्ट्र के अंदर दक्कन लावा के बारे में पढ़ते हैं, जो दक्कन का लावा है वो इस टाइम जो प्लेटू है आपका बनना चालू हुआ। बट कई कई बुक्स में ये बताया जाता है कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि दक्कन लावा की फॉर्मेशन किस पीरियड की है, वो इओसीन की है या फिर क्रेटेशियस पीरियड की है, ऑल दो दोनों सही है, है ना, दोनों गलत नहीं है, बट इसका बेसिक आंसर ये होगा कि जो इओसीन पीरियड है, लावा से आप पूछेंगे दक्कन लावा की भी आपकी फॉर्मेशन कब की है, तो सीधा सा है कि जो अपर जो पोर्शन है, जो मेन शीट है, वो तो इओसीन पीरियड की है, बट जैसे मैंने शुरू में बताया आप डाउन जाओगे तो वो क्रेटेशियस टाइम का लावा है, ठीक है। तो वहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना अपने को कि कौन से पीरियड में आ रहा है। चलो आगे देखते हैं, पेलियोसीन और इओसीन आपका पीरियड हो गया, फिर आता है आपका ओलिगोसीन पीरियड। इसमें टोटल पाँच है, पेलियोसीन, इओसीन, ओलिगोसीन, मियोसीन और प्लायोसीन पीरियड। अब इस टाइम पे जब मायोसीन में आप आओगे, ये आपका थर्ड इवेंट हुआ जिसके अंदर कोल फॉर्मेशन हुआ। थर्ड इवेंट पे अपन देख सकते हैं, अगर हिमालय की आप स्ट्रक्चर समझोगे, हिमालयन ओरिजिन ये सब पढ़ेंगे अपन, तो उस टाइम पे तीन मेजर इवेंट हुए टेक्टोनिक एक्टिविटी के। तो उसी थर्ड जो लास्ट टेक्टोनिक एक्टिविटी थी उस टाइम पे कौन सी फॉर्मेशन चालू हुई, कोल की फॉर्मेशन। थर्ड जो इवेंट हुआ कोल का, वो इवेंट हुआ, ठीक है। अब तक जो कॉन्टिनेंट वगैरह हैं आपके इस टाइम तक ऑलमोस्ट अपनी पोजीशन पे आ चुके थे। एक जो सदर्न पार्ट थे इक्वेटर से थे तो वो ऊपर आ चुके थे। कई जो नॉर्थ अमेरिका अपनी जगह है आज के टाइम पे, तो ऑलमोस्ट सब ऑलमोस्ट अपनी पोजीशन पे फिक्स हो चुके थे, ठीक है। बट मूवमेंट अभी भी कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो ये आपके टर्शरी पीरियड के हो गए, और इसका जो ड्यूरेशन है अलग अलग ड्यूरेशन दिया हुआ है आपको, 54 मिलियन ईयर्स को चालू हुआ और 7 मिलियन ईयर्स तक ये चला, ठीक है। और थर्ड आपकी कोल फॉर्मेशन इवेंट इस टाइम पे हुआ। नाउ अपन आ जाते हैं आपके आप अलग अलग इवेंट्स पे जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर आपका आ रहा है। सबसे पहले तो वोल्केनिज्म देखते हैं। वोल्केनिज्म में सबसे शुरुआत में मैंने बता दिया कि आपकी लेक सुपीरियर की फॉर्मेशन हुई जो कहाँ पे है, यूएसए के अंदर, ठीक है। फिर अपन आते हैं जो आपका पर्मियन और ट्राइसिक पीरियड है, जुरासिक पीरियड है, इसके अंदर आपके अलग अलग जो साइबेरिया का रीजन आप जानते हैं, रशिया के अंदर, मंगोलिया पेनिनसुला आप जानते हैं, मंगोलिया का रीजन, ये उस टाइम फॉर्म हुए वोल्केनिज्म की वजह से during Permian and Triassic period. फिर दक्कन लावा की अपन बात कर चुके हैं, ये इओसिन पीरियड का है, लावा जो वोल्केनिज्म हुआ, और वोल्केनिज्म के वजह से ही लावा बाहर आया, बेसिक कॉमन सेंस है। और फिर ये कोलंबिया का प्लेटू है, आप जानते हैं साउथ अमेरिका के ऊपर, ठीक है। और फाइनली आइसलैंड जो आपके ये इओसिन पीरियड, होलोसिन पीरियड में आया, होलोसिन मतलब लास्ट पीरियड जो है होलोसिन पीरियड है, उसमें आपको किसकी फॉर्मेशन हुई, वोल्केनिज्म में आइसलैंड की फॉर्मेशन हुई, जो लास्ट इवेंट है टेक्टोनिक एक्टिविटी का एक तरीके से, जो आप वहाँ पे देख पा रहे हैं ग्रीनलैंड के पास में एकदम, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपका है आइसलैंड, यहाँ पे करीब ना नॉर्थ कनाडा के साइड में, नॉर्थ अमेरिका में।
ओके, फिर आप आते हैं ग्लेशिएशन। ग्लेशिएशन मतलब एक तरीके से अर्थ की जो कूलिंग हुई, तो आपके जो फैले हुए थे सारे कॉन्टिनेंट, तो इधर से जो बर्फ है इक्वेटर की तरफ आने लगी, इधर से जो बर्फ है इक्वेटर की तरफ आने लगी, आइस जो इधर आने लगी। बट जो ये रीजन है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखा कि जो इक्वेटर के पास का रीजन है उसके ऊपर ग्लेशिएशन का इंपैक्ट क्यों नहीं हुआ। वो ग्लेशिएशन का इंपैक्ट अपने को जो अपर पार्ट है या सब लेटीट्यूड है, हायर लेटीट्यूड है, उनके अंदर क्यों मिलता है? क्योंकि इक्वेटर पे क्या रहता है, sun throughout the year vertical रहता है, तो यहाँ पे हीटिंग कंटिन्यूस रहती है, इस वजह से ये पॉसिबल नहीं हो पाया। ओके, फिर अपन देखें ग्लेशिएशन में सबसे पहला कौन सा था, अपलेशियन राइज, जो अपलेशियन माउंटेन्स है उनकी राइज, राइज चालू हुआ। फिर आपके इसमें आए प्लीस्टोसीन पीरियड में गुंज, मिंडाल, आइसस एंड वर्म, ये ग्लेशियर के अलग अलग लैंडफॉर्म्स है, इनका अपन ग्लेशियर थ्योरी होगी उसके अंदर इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। और फाइनली ग्लोबल वार्मिंग ग्लेशिएशन में चालू हुई। ग्लेशिएशन मतलब आपके जो ग्लेशियर है पिघलने लगे, और इसी ग्लोबल वार्मिंग को अपन थोड़ी देर में देखेंगे एंथ्रोपोसीन एरा क्या है, ठीक है। फिर अपन आते हैं माउंटेन ओरिजिनी, कौन सी माउंटेन कब फॉर्म हुई, तो आपके सबसे पहले तो है कौन सी, प्री कैम्ब्रियन माउंटेन जो कैम्ब्रियन पीरियड के अंदर आई, फिर अर्ली डेवोनियन, फिर आपकी आती है कैलेडोनियन और लेट सिलूरियन माउंटेन, ये जो कैलेडोनियन का है यूके के अंदर, कार्बोनिफेरस माउंटेन, फिर आपकी रॉकीज की फॉर्मेशन हुई, फिर आपकी अल्पाइन और टर्शरी जो लास्ट माउंटेन ओरिजिन है, इसी समय पे आपका कौन सा बना, जो हिमालय है वो इसी समय बना, ठीक है। हिमालय की मूवमेंट हुई इस टाइम, हिमालय की फॉर्मेशन हुई, और एंडीज भी, रॉकीज एंडीज भी इसी समय की माउंटेन फॉर्मेशन है। Now last जिसके अंदर अपन Geologicalhistory पढ़ रहे थे, अपन पूरी Geologicalhistory की चर्चा कर रहे थे लास्ट में, उसी पे अपन थोड़ा देख लेते हैं कि प्लांट्स एंड एनिमल्स की लाइफ में क्या-क्या चेंजेस आए। मैंने बता दिया था ऑलरेडी कि कैम्ब्रियन पीरियड और ऑर्डोविशियन पीरियड में फ्लोरा का आपका जो था फॉर्मेशन चालू हो गया, ठीक है। Then when जब अपन देखते हैं डेवोनियन पीरियड, डेवोनियन पीरियड में इसको फिशेस की फॉर्मेशन चालू हुई, फिशेस एग्जिस्टेंस में आ गई थी। डेवोनियन के बाद कार्बोनिफेरस पीरियड में ही फर्स्ट रेप्टाइल और सीड फर्न्स आप देख पाओगे, रेप्टाइल जो थे वो इस टाइम पे आना चालू हो गए थे। फिर जो पर्मियन पीरियड है इसको कहते हैं अपन एक तरीके से एज ऑफ एम्फीबियंस, ठीक है, स्तनधारी जो लोग थे वो आने लगे। फिर आपके क्या आते हैं रेप्टाइल्स और एंजियोस्पर्म्स, जिनका इवोल्यूशन चालू हो जाता है एक तरीके से। नेक्स्ट आपका जब, अ, क्रेटिस जुरासिक पीरियड होता है, इसमें डायनासोर की किलिंग होती है, उसमें जैसे खत्म होने वाला होता है उस टाइम बर्ड की अपीयरेंस चालू हो जाती है। और ऐसे यहाँ लिखा हुआ है वैसे होना चाहिए, जुरासिक में होना चाहिए था। डायनासोर क्या हो जाते हैं, पूर्णतया एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। फिर अपन जर्नी करते हैं, जो चार हाथों वाला जीव है, जो चलने वाला ऐप, वो आता है आपके प्लेयोसीन पीरियड के अंदर। फिर ये डेवलप होते होते दो पैरों पे आ जाता है, इसको अपन कहते हैं होमो इरेक्टस।
और फिर अलग अलग एजेस में डेवलपमेंट हुई, जैसे एक पढ़ते हैं अपन नियांडरथल मैन, जो फॉर्मेशन ऑफ इजिप्ट के जो वो बना रखे हैं इन्होंने, इजिप्ट के पिरामिड बना रखे हैं, तो माना जाता है वो नियांडरथल जो होमोसेपियन से जो पहले आए थे वो उन लोगों का काम हो सकता है, ठीक है। फिर आपकी आइस एज के बारे में बात है, और लास्ट आपका आता है जो होलोसिन पीरियड में है, मैन पूरी तरह डेवलप हो चुका है, मॉडर्न मैन। और आपके अलग अलग यहाँ फोटोज दिखा रखी है, डायनासोर के दिखा रखी है, आपके अलग अलग टाइप के डायनासोर थे, उड़ने वाले पक्षी जो थे, आपके यहाँ पे जो एलिफेंट है, और एलिफेंट की अलग से उसमें पढ़ाई जाती है Geologicalhistory के अंदर, एलिफेंट के एजेस क्या थी, कितनी हाइट से कितना डिक्रीज हुआ, जो उनके टूथ थे वो कैसे हुआ, एक जो सेबर टूथ है उसका नाम सुना होगा जो आइस एज का था, वो अलग अलग आपके एनिमल्स आए, ठीक है। I hope so आप समझ पाए होंगे Geologicalhistory of Earth क्या है, कैसे कैसे कब किसकी फॉर्मेशन हुई, कारण क्या थे। As far as possible you might be clear about it, okay. Next अपन देखते हैं आपका एंथ्रोपोसीन अर्थ न्यू इपॉक, और जो 1950s में ये मानते हैं कि चालू हुआ क्योंकि उस टाइम इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ। और एंथ्रोपोसीन मतलब एक तरीके से अपन कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। पहले सबसे बता दूं, ये फोटो मैंने लिए हिंदुस्तान टाइम्स से लिए, उसकी वेबसाइट से लिए। सो मैंने सारी जितनी भी चीज़ें बताई है आपकी, snowball, snowball earth, hold on second, ठीक है। फिर कैम्ब्रियन आप फेनोरोजोइक हो गया, पिलोजोइक हो गया, ओडोविशियन, सिलुरियन अपन देख चुके हैं। First fish appears, 80% of mass extinction species खत्म हो गई, 75% स्पीसीज खत्म हो गई। आपका जो टेरेस्ट्रियल लाइफ है, ये अलग-अलग जो एक्सटिंक्शन है इन्होंने बता रखा है, तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ एक्सटिंक्शन जो था इन्होंने पांचों बता रखे हैं, ठीक है। एंथ्रोपोसीन एक तरीके से क्या है? एंथ्रोपोसीन इपोक एक तरीके से मानते हैं वो टाइम जब अर्थ की अपन ने ग्लोबल वार्मिंग या एक तरीके से अर्थ का टेम्परेचर वापस से राइज होने लगा। सो एंथ्रोपोसीन और किस वजह से राइज होने लगा? ह्यूमन इंपैक्ट की वजह से, क्योंकि अपना 1950s के टाइम पे आपका क्या हो चुका था, औद्योगिक क्रांति या फिर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन। इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की वजह से जो कार्बन एमिशन है वो ज्यादा होने लगा, ठीक है। तो अर्थ की जियोलॉजी और इकोसिस्टम पे अपन प्रभाव डालने लगे, और अर्थ की जो एक लाइवली प्लेनेट है वो प्लेनेट की मॉर्फोलॉजी, केमिस्ट्री और बायोलॉजी धीरे-धीरे अपन चेंज करने लगे, कंप्लीट ड्रास्टिक चेंज उसके अंदर लाने लगे। होलोसिन इपोक के बारे में देख चुके हैं अपन। और एंथ्रोपोसिन है क्या, एक तरीके से अर्थ की जब फॉर्मेशन हुई तो अलग-अलग जियोलॉजिस्ट ने उसको टाइम स्केल में बांट रखा है, eon, eras, periods, epoch and ages, अपन देख चुके हैं सब चीजें ये, ओके।
तो इनको इन्होंने बांट रखा है। और ये इन्होंने कैसे बताया कि आपका जो एंथ्रोपोसीन है वो चालू हो गया है। एंथ्रोपोसीन के अंदर इन्होंने पाँच कैटेगरी बांट रखी है साइंटिस्ट ने। एक क्रेफोर्ड लेक है टोरंटो, मतलब जो आपका कनाडा है उस एरिया के अंदर, और उन्होंने उसकी लेयर की अलग अलग लेयर्स की स्टडी की है। मिक्स मिलियन जो टिपिकल लेक थी, बाद में डेंस बॉटम लेयर पे गए और नीचे गए तो उनको कई जगह देखा कि सॉल्ट में रिच थी, मिनरल्स में थी, बट वहाँ पे कोई ऑक्सीजन के आपको प्रूफ नहीं मिले। सेडिमेंट्स के अलग अलग बैंड्स मिले, लेयर्स मिली आपको वो। और लास्ट में जो आपने देखा जो डीप लेयर है और, और अपर लेयर है, उससे पूरा पूरा एक तरीके से सेपरेशन है। इन्होंने इसी की स्टडी के आधार पे, ग्राउंड जीरो की स्टडी के आधार पे बताया है कि दिस इज द एंथ्रोपोसीन आपका जो है एपोक चालू हो गया है, ठीक है। ये अपनी जनरली बातें थी। अब अपन जो बात करना चाहते हैं एक मेजर कि एक्सटेंशन की बात की मैंने, पाँच एक्सटेंशन हुए, तो किस किस टाइम पे कौन कौन सा एक्सटेंशन हुआ, किस किस एक्सटेंशन में कितने स्पीसीज गए, कितने अलग अलग लाइफ्स खत्म हो गई, तो वो अपन देखते हैं। तो मैंने कहा अभी अपन बात करेंगे इसकी एक्सटेंशन की बात करेंगे। तो मैंने पाँच बताया था कि पाँच मास एक्सटेंशन हुए हैं और एक एज बताई थी एप टू होमोसेपियंस का जो अपना सफर था, तो आपके अलग अलग ये नाम दिए हुए हैं, ठीक है। ये अपने एप से स्टार्ट हुआ था, तब ह्यूमन का डेवलपमेंट चालू होने लगा है, माइंड की ग्रोथ चालू हुई है, because अपन as part of physical part हाथों से पैरों ज़्यादा किसका इस्तेमाल करने लगे थे, आप माइंड का यूज़ करने लगे थे। तो माइंड के यूज़ करने की वजह से आपका जो ब्रेन है उसका साइज बढ़ने लगा। और जैसे आप आगे देखेंगे कि जनरली आजकल जो बच्चे हैं वो क्या करते हैं, स्क्रीन का यूज़ बहुत ज़्यादा करते हैं। तो स्क्रीन देखने के लिए जनरली आंखें बड़ी होनी चाहिए। तो जो अगली जनरेशन टू जनरेशन आएगा तो धीरे धीरे देखना ह्यूमंस की आईज लार्ज होने लगी। This is the part of basic evolution, ठीक है। तो सबसे पहले आपका जो पीरियड आया है वो है आपका एंड ओडोविशन। जो ओडोविशन एरा देखा अपन ने, इसके अंदर आपका हुआ पहला एक्सटिंक्शन जो 444 मिलियन ईयर्स अगो था। 86% ऑफ स्पीसीज खत्म हो गई, 57% ऑफ जेनरा खत्म हो गया और 27% आपकी फैमिलीज एक्सटिंक्ट हो गई। ये आपके साइकिल्स हैं, आपने बायोलॉजी में पढ़ी होगी, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड आता है वो आता है आपका late Devonian period. Devonian period के अंदर जो अलग अलग वर्टिब्रेट, कोल बेड ये अपन ने देखे थे, सारे इसके अंदर आए। तो 360 मिलियन ईयर अगो इसके अंदर 75% स्पीसीज खत्म हो गई थी और 90% फैमिलीज एक्सटिंक्ट हो गई। तो मैंने कुछ फोटो भी लगा रखे हैं अलग अलग। थर्ड आता है आपका पर्मियन पीरियड के अंदर, इसमें बात की थी अपन ने, ये थर्ड मास एक्सटिंक्शन था। इसके अंदर अराउंड 96% स्पीसीज थी वो कंप्लीटली खत्म हो चुकी थी और 57% फैमिलीज एक तरीके से अर्थ के अंदर पूरा का पूरा जो लाइफ था एक तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका था। इसके अंदर ही आपके आते हैं डायनासोर्स का एक्सटिंक्शन, काफी अलग अलग जो एनिमल्स थे उनका एक्सटिंक्शन हुआ था आपका। फिर फोर्थ आते हैं जैसे ट्राइसिक पीरियड आया, एंड ऑफ ट्राइसिक पीरियड, या फिर अपन मान सकते हैं जुरासिक पीरियड में। इसलिए मैंने कहा था जुरासिक पीरियड में क्या होगा, आपके डायनासोर का एक्सटिंक्शन कंप्लीट हो जाएगा। 86% स्पीसीज चली गई, 23% फैमिलीज एक्सटिंक्शन हो गया, फैमिलीज एक्सटिंक्ट हो गई। जो लास्ट आता है आपका क्रिटिशियस पीरियड, तो क्रिटिशियस पीरियड के अंदर लास्ट में ये अलग अलग मैंने देख रखे हैं, लिख रखे हैं, आप देख लेना। रेड कब हुआ, रेबिट्स, एंथ्रोपॉइड ऐप कब आया, ऐप के अंदर फ्लोरिंग प्लांट और ट्रीज कब आए, अर्ली ह्यूमन एंसेस्टर इसके बारे में क्या आते हैं, उसके बाद होमोसेपियंस और आज का मॉडर्न मैन वो भी क्लासीफाई कर रखा है अलग से। लास्ट आपका क्रिटिशियस पीरियड में आया एक्सटिंक्शन, इस समय आपका क्या हुआ, 76% स्पीसीज खत्म हो गई और 17% फैमिलीज एक्सटिंक्ट हो गई। तो ये आपके थे टोटल मेजर मास एक्सटिंक्शन। अब इन मास एक्सटिंक्शन का कई जगह कारण बताया जाता है, जो मेट्योराइटिक इंपैक्ट है अर्थ पे उसकी वजह से, प्लेट टेक्टोनिक एक्टिविटी थी उसकी वजह से, वोल्केनिज्म हुआ उससे जो क्लाइमेटिक डस्ट हुआ उसकी वजह से भी बताया जाता है। तो मेजरली अलग-अलग पीरियड के लिए अलग-अलग आपके एक्सटिंक्शन के कारण है, ठीक है। और एक्सटिंक्शन पे आपने देखा होगा यूएन में बहुत से डायनासोर का वीडियो बनाया था क्लाइमेट चेंज को लेके, तो उसी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड आपने पूरा जो एंथ्रोपोसीन एरा है वहां तक अपन आए। We started from pre Cambrian से स्टार्ट किया, प्रोटेरोजोइक और आर्कियन स्टार्ट किया अपन ने, और we complete up to Holocene, आपके जो पूरा पीरियड है लास्ट में होलोसीन तक अपन आए। अपन ने पूरी Geologicalhistory of Earth देखी, अर्थ के अंदर कब कब क्या हुआ, कैसे कैसे कौन से टाइम पे क्या चीज़ इवॉल्व हुई, और एम्फीबियंस कब आए, फिशेस कब आई, और डिफरेंट टाइप के फ्लोरा एंड फाना कब आए आपको। तो इसलिए अपन मैंने शुरू में कहा था इसको अपन क्या कहते हैं, जोइक। जोइक मीन्स जियोलॉजी, जूलॉजी। तो you are more concern about plants and animal life. I hope you have understood very well. Try to revise it again. I think कि जो नाम है थोड़ा डिफिकल्ट है जैसे, बट सीक्वेंस में आपसे अगर कई बार कोई एग्जाम में आपसे डायरेक्टली सीक्वेंस ही पूछा जा सकता है, सीक्वेंस वाइज इनको अरेंज कीजिए असेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो you should remember these names. और I hope everything is clear. If any doubt ask me, ठीक है। Okay, thank you everyone.